नमस्कार दोस्तों, India ab bolega में आपका स्वागत है। जौनपुर के saraykhwaja में के pakadi गांव में दो लोगों की व खेतासराय के बरजी गांव में एक लोगों के गुरुवार को जहरीली शराब पीने से मौत का मामला सामने आया था। ऐसे में शुक्रवार को पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद जिला प्रशासन ने राहत की सांस ली। पोस्टमार्टम करने वाले डॉक्टरों की रिपोर्ट में मौत का कारण जहरीली शराब नहीं बल्कि फेफड़ों में संक्रमण दिखाया गया है। इसी का हवाला देते हुए पुलिस रामवृक्ष की मौत को कोरोना वायरस से होने का कारण बता रही है। बताते चले कि saraykhwaja थाना क्षेत्र के pakadi गांव की मीना अड़तीस वर्ष के पेट में बुधवार की शाम तेज दर्द होने लगा। परिजन उसे उपचार के लिए निजी अस्पतालों में लेकर भटक रहे थे। इसी दौरान उसकी मौत हो गई। शव की अंत्येष्टि कर दी गई। कुछ ही देर बाद उसके पति रामवृक्ष चालीस वर्ष की भी हालत खराब हो गई। उसे उपचार के लिए जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां गुरुवार की सुबह उसने भी दम तोड़ दिया। इससे पूर्व बुधवार की शाम खेतासराय थाना क्षेत्र के बरजी गांव निवासी इफ्तिखार अहमद उर्फ चुन्नू चालीस वर्ष की भी इसी तरह से मौत हो गई थी। ग्रामीणों के अनुसार तीनों ने pakadi स्थित अवैध शराब के अड्डे से शराब खरीद कर पी थी। इंटरनेट मीडिया में जहरीली शराब से आधा दर्जन से अधिक की मौत होने की खबर वायरल होने के बाद जिला प्रशासन व पुलिस प्रशासन के हाथ पैर फूल गए। अपर जिलाधिकारी मजिस्ट्रेट भू राजस्व राजकुमार द्विवेदी, एएसपी ग्रामीण त्रिभुवन सिंह, सीओ सदर रणविजय सिंह ने दोनों गांवों में पहुंचकर घटना के बारे में जानकारी प्राप्त की। मौत का कारण साफ हो सके इसके लिए पुलिस ने रामवृक्ष के शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। एएसपी ग्रामीण त्रिभुवन सिंह ने बताया कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट में रामवृक्ष की मौत का कारण दोनों फेफड़ों में संक्रमण होना दिखाया गया है। ग्रामीणों से पूछताछ के दौरान मृत दंपति के कोरोना संक्रमित होने के लक्षण दिखने की बात सामने आई थी।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन की घंटी जरूर दबाइए।